Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भौतिक विज्ञान कक्षा 12 का चैप्टर नंबर 10 अपन थ्योरेटिकल रूप से कंप्लीट कर चुके हैं। चैप्टर नंबर 10 प्रत्यावर्ती धारा। इसके बाद में राजस्थान बोर्ड की जो पाठ्य पुस्तक है उसके जो एमसीक्यूज हैं उनको भी अपन कंप्लीट कर चुके हैं। और आज के इस वीडियो में अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों का विश्लेषणात्मक हल अपन पढ़ेंगे। यदि इन प्रश्नों को ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में डाला जाएगा तो किस तरह से डाला जाएगा, और यदि इन प्रश्नों को विस्तारित रूप में पूछा जाता है तो किस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे। और इस वर्ष बोर्ड परीक्षा में गवर्नमेंट ने ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का जो महत्व है वो और अधिक बना दिया है, तो इसके लिए अपने को इन सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए। चलिए इसके लिए अपन पहला क्वेश्चन यहाँ पे तैयार करते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है कि एक प्रत्यावर्ती वोल्टता का समीकरण आपको दे रखा है, वोल्टेज का इक्वेशन दे रखा है, V is equals to two hundred root two sine hundred pi t दे रखा है। इसका वर्ग माध्य मूल मान और आवृत्ति दो चीजें अपने को निकालनी है, एक आरएमएस वैल्यू और एक इसकी आवृत्ति कैलकुलेट करनी है। तो जैसा कि आपको ये इक्वेशन दिखाई दे रही है, इसका अपन एक आदर्श समीकरण जानते हैं, V is equals to V naught sine omega t होता है। उसके साथ में यदि अपन तुलना करेंगे तो बेटा आपको पता चलेगा कि ये जो 200 रूट टू है वो आपके पास V naught का कार्य कर रहा है। तो आप V naught के इक्वलेंट में जो वैल्यू रखेंगे वो आपके पास 200 रूट टू हो जाएगा। इसके बाद में अपन बहुत अच्छे से जानते हैं कि यदि अपने को V की RMS value find out करनी है तो अपन उसके लिए V maximum में यानी V naught को रूट टू से डिवाइड करते हैं। तो इसी प्रकार से इसको भी अपन रूट टू से डिवाइड करेंगे। रूट टू से जब अपन डिवाइड करेंगे तो रूट टू से रूट टू कैंसिल आउट हो जाएगा और वी आर एम एस की जो वैल्यू है वो आपके पास 200 आएगी। तो पहले प्रश्न का जो अपना आंसर है वो 200 वोल्ट हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, या फिर मेरे एक्सप्लेन करने से पहले ही आप लोगों ने इसका जो पहला पार्ट है वो कंप्लीट कर लिया होगा। अब इसके दूसरे पार्ट आवृत्ति की बात करते हैं। आपको पता है कि इस साइन के फंक्शन में जो स्मॉल टी दिया गया है उसके गुणनफल में जो कुछ भी होगा वो सब का सब आप लोगों के लिए ओमेगा का वर्क करेगा। तो यदि दोनों समीकरणों की मैं तुलना करूंगा तो यहाँ पे मेरे पास ये जो 100 पाई आप लोग देख पा रहे हैं, ये 100 पाई किसका कार्य करेगा बेटा? सर ओमेगा का कार्य करेगा। अब आप इसको ओमेगा के इक्विवेलेंट रखें। मैं स्क्रीन को क्लियर करता हूं फिर दोबारा पढ़ता हूं। तो ओमेगा की जो वैल्यू है, ये जो आपके पास वैल्यू आई है, दिस इज इक्वल्स टू हो जाएगा ओमेगा। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि बेटा ओमेगा जो होता है उसका फॉर्मूला होता है टू पाई एफ।
यदि आप इन दोनों को एक दूसरे से कंपेयर करेंगे तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और ये जो टू है वो दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में जाएगा, और हंड्रेड को जब अपन टू से डिवाइड करेंगे तो आपके पास फ्रीक्वेंसी की वैल्यू फिफ्टी हो जाएगी और इसके मात्रक की बात करेंगे तो मात्रक हर्ट्ज लग जाएगा। तो इस तरीके से अपन इसकी आवृत्ति जो है वो भी यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं। उम्मीद करता हूं कि पहला प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ओके, अगले प्रश्न पे चलते हैं बेटा। प्रश्न संख्या दो अपने से कह रहा है कि प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग माध्य मूल मान। देखिए फिजिक्स पढ़ना बहुत आसान है, आप लोग जितना टाइम उस क्वेश्चन को पढ़ने में लेंगे, जितना अच्छे से पढ़ेंगे, उतना ही जल्दी आपको उसका आंसर समझ में आएगा। तो प्रत्यावर्ती धारा का जो वर्ग माध्य मूल मान है तथा शिखर मान है, इनमें क्या संबंध होता है लिखिए। तो आप लोगों को इसके आंसर में बहुत शॉर्ट फॉर्मेट में लिखना चाहिए कि V R M S that is equals to शिखर मान V naught upon root two. उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न का आंसर भी आप लोगों को पहले से आता होगा। चलिए, यदि आप इन प्रश्नों का उत्तर दे पा रहे हैं तो आप लोगों ने निसंदेह इस चैप्टर को बहुत अच्छे से तैयार किया है। इसके बाद में अपनी बारी आती है प्रश्न संख्या तीन की। देखिए क्या कह रहा है प्रश्न संख्या तीन, किसी प्रत्यावर्ती धारा समीकरण की वैल्यू ये दे रखी है, यही होती है सर I बराबर I M sine omega T. Generally ये जो I am है इसको आई नॉट से भी लिखा जाता है, और ये किसका कार्य करता है, ये प्रत्यावर्ती धारा की कौन सी वैल्यू को प्रदर्शित करता है सर, शिखर मान को प्रदर्शित करता है। ओके, अब सवाल कह रहा है तो प्रेरकत्व परिपथ में प्रत्यावर्ती वोल्टता का समीकरण लिखिए। अब आपको प्रेरकत्व लगाना है, ये तो प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण है, आपको किसका इक्वेशन निकालना है, वोल्टेज का इक्वेशन निकालना है। तो वोल्टेज के इक्वेशन में आपको लिखना है कि V this is equals to V naught, या फिर आप इसको V naught की जगह वी एम लिखेंगे तो और बेहतर रहेगा। फिर अपने को लिखना है साइन। अब अगला अपने से जानना क्या चाह रहा है, इस प्रश्न का जो मुख्य उद्देश्य है वो ये जानना है कि प्रत्यावर्ती धारा में और इसकी वोल्टता में कलांतर कितना होगा। तो यदि आप लोगों को इसका ग्राफ याद है तो आपको पता है कि एक्स एक्स के ऊपर अपन करंट की वैल्यू को लेते हैं, और जो प्रेरकीय परिपथ होता है, कुंडली वाला परिपथ होता है, उसमें वोल्टेज है वो वाई एक्स के पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ होता है। तो यहाँ पे आपको पता है कि वोल्टेज जो है वो पाई बाई टू कला आगे रहेगा, ठीक है। और वोल्टेज जब पाई बाई टू कला आगे है और आपने पहले से करंट का इक्वेशन लिख रखा है, तो वोल्टेज का इक्वेशन जब लगाएंगे तो आपको इसमें क्या लिखना होगा, ओमेगा टी प्लस प्लस इसका कलांतर लिखना है बेटा, तो कलांतर कितना हो जाएगा, प्लान कलांतर हो जाएगा सर पाई बाई टू। तो फाइनली अपन ये कह सकते हैं कि इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो अपने को V this is equals to V M sine omega t plus pi by two लिखना होगा। इतना ही जानना चाहता है आपको, इस प्रश्न में और ज्यादा गंभीरता से अंदर जाने की जरूरत नहीं है। यदि आप प्रश्न में एग्जामिनर क्या जानना चाहता है ये बात अगर पकड़ पाएंगे तो आपको आपका स्कोर भी अच्छा होगा और आपको उत्तर लिखने में सुविधा भी रहेगी। उम्मीद करता हूं कि प्रश्न संख्या तीन आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए, ये सभी जो प्रश्न आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं ये बोर्ड परीक्षा के लिए तो महत्वपूर्ण हैं ही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, जैसे अपन बात करें कि नीट का जो एग्जाम है या फिर आप लोगों के नेवी के अंदर दो तरह के एग्जाम होते हैं। नेवी में एक अपना आर्टिफिशियल अप्रेंटिस डबल ए का एग्जाम होता है और एक एसएसआर का एग्जाम होता है। दोनों के लिए ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। और यदि आप इन प्रश्नों को अति लघुत्तरात्मक फॉर्मेट में, जैसा अभी अपन पढ़ रहे हैं, इस तरीके से यदि आप तैयार कर लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव टाइप जब यही प्रश्न बनेगा तो आप बहुत शुद्धता से इसका आंसर दे पाएंगे। इसी श्रृंखला में अगला प्रश्न अपन प्रश्न संख्या चार पढ़ते हैं। देखिए क्या कह रहा है।
किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में किसी समय वोल्टता V की जो इक्वेशन है वो आपको दे रखी है, तो प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति ज्ञात कीजिए। आपको पता है कि ये जो ओमेगा टी का फंक्शन दे रखा है, इस t के मल्टीप्लाई के अंदर जो कुछ भी वैल्यू है वो आपकी ओमेगा के इक्वल होगी। तो ओमेगा के बराबर अपन फॉर्मूला जानते हैं कि सर टू पाई एफ होता है और उसके आगे वैल्यू दे रखी है इसकी कितनी, 314। आपको इस फॉर्मूले में पूछिए क्या है, इस क्वेश्चन में आपसे वैल्यू किसकी जानना चाह रहा है, आवृत्ति की जानना चाह रहा है, तो एफ की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि पाई की जो वैल्यू होती है वो 3.14 होती है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं 2 इंटू पाई की जगह 3.14 F is equals to 314। अब यदि आपको बहुत अच्छे से पता चले तो जब आप इसको इससे काटेंगे तो यहाँ पे आपके पास रिप्लेस होकर के वैल्यू कितनी हो जाएगी, 100 हो जाएगी। और अब ये जो 2 है वो भी इसके डिवाइड में जाएगा, तो जब 2 जब 100 के डिवाइड में जाएगा तो आपके पास कितना शेष बचेगा, f की वैल्यू है वो आपके पास बेटा 50 आ जाएगी। मात्रक लिखना नहीं भूलना है, हर्ट्ज में इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि प्रश्न संख्या जो चार है वो भी आप लोगों ने बेहद आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पांच में चलते हैं। प्रश्न संख्या पांच क्या कह रहा है, पढ़िए बेटा।
प्रश्न संख्या पांच कह रहा है कि प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति बढ़ाने पर, यानी कि F की जो वैल्यू है वो यहां पे बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है, बढ़ाने पर प्रेरणिक प्रतिघात, प्रेरणिक प्रतिघात को किससे लिखते हैं बेटा? XL से लिखते हैं, तथा धारितीय प्रतिघात इसको अपन XC से लिखते हैं। इनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, आवृत्ति को बढ़ाने का इन दोनों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये प्रभाव अपने को देखना है। तो प्रभाव देखने के लिए डायरेक्ट आपको XL की वैल्यू लिखनी चाहिए, फॉर्मूला लिखना चाहिए। तो इसका फॉर्मूला होता है सर ओमेगा एल, और ओमेगा की जगह अपन लिख सकते हैं टू पाई एफ एल। आपको बहुत अच्छे से पता चल रहा है कि XL जो है that is directly proportional to frequency, F के समानुपाती है। और आप यहां पे कह रहे हैं कि आवृत्ति का मान बढ़ाया जा रहा है, तो निश्चित रूप से जो XL है यानी जो आपका प्रेरणिक प्रतिघात है वो भी बढ़ेगा। इसके बाद में बात करें XC की, तो इसके अंदर आप फॉर्मूला जानते हैं कि बेटा इसकी वैल्यू होती है, ये होती है सर वन अपॉन ओमेगा सी। इसको रख लीजिए, वन के बटा में ओमेगा को खोलेंगे तो टू पाई एफ आएगा, साथ में सी लगेगा। बात अपनी चल रही है कि फ्रीक्वेंसी को बढ़ाया जाए, तो जैसे ही आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएंगे XC जो है वो इस फ्रीक्वेंसी के व्युत्क्रमानुपाती है, यानी कि XC के मान में कमी आ जाएगी। तो ये जो प्रश्न है इसका आंसर में आप लोगों को बहुत क्लियर लिखना है कि सर प्रेरणिक प्रतिघात है ये धारिता के, सॉरी प्रेरणिक प्रतिघात है ये आवृत्ति के समानुपाती होने के कारण इसके मान में वृद्धि होती है, और धारितीय प्रतिघात है ये आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती होने के कारण इसके मान में कमी होती है। बहुत सिंपल आप लोगों को लिखना है। उम्मीद करता हूं कि प्रश्न संख्या पांच है वो आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। आगे चलें बेटा, चलिए प्रश्न संख्या छह में चलते हैं। क्या कह रहा है प्रश्न संख्या छह? बहुत आसानी से अच्छे तरीके से पढ़ते जाइए और इनके जो उत्तर हैं विस्तार पूर्वक नहीं लिखना है, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है तो आपको मैक्सिमम एक या दो लाइन के अंदर इनका आंसर देना है। और यही प्रश्न इस वर्ष बोर्ड परीक्षा के अंदर बेहद महत्वपूर्ण हो जाते हैं। प्रश्न कह रहा है कि एक कुंडली का जो प्रेरकत्व है, एल की जो वैल्यू है वो आप लोगों को यहां पे दे रखी है। ठीक है सर। प्रश्न कह रहा है कि 50 हर्ट्ज आवृत्ति की प्रत्यावर्ती धारा के लिए प्रतिघात का मान ज्ञात कीजिए। किसका प्रतिघात पूछा जा रहा है? कुंडली का प्रतिघात पूछा जा रहा है। तो कुंडली के प्रतिघात का फॉर्मूला क्या होता है? इसको अपन XL से रिप्रेजेंट करते हैं। XL जो होता है इसको अपन ओमेगा एल से लिखते हैं। ओमेगा एल में आपको ओमेगा भी नहीं दे रखा तो ओमेगा की ओपन कर लीजिए। सिंपल है सर, टू पाई एफ लिखेंगे, एल को सेम रख लेंगे। तो अब आप वैल्यू रख लीजिए, टू की वैल्यू रखेंगे टू हो जाएगा। पाई की वैल्यू रखेंगे तीन पॉइंट एक चार लिखेंगे। इसके बाद में एफ की वैल्यू आपको 50 हर्ट्ज दे रखी है और आगे बेटा एल की वैल्यू रखेंगे। एल की वैल्यू कितनी है, 0.1 है। तो आप इसकी कैलकुलेशन को बहुत फास्ट कैसे करेंगे सर? ये जो 2 है इसको 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 100 हो जाएगा और 100 को जब 3.14 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको 314 बन जाएगा, ठीक है। और ये जो 314 है इसको जब आप 0.1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आपके पास 31.4 बन जाएगी, ठीक है। तो ये जो प्रश्न संख्या आपका 6 था, इस प्रश्न संख्या 6 का उत्तर क्या रह जाएगा, थ्री इकतीस पॉइंट चार। और प्रतिघात का मात्रक क्या होता है, जल्दी बताइए। प्रतिघात का मात्रक सर ये तो प्रतिरोध की तरह ही होता है, इसका मात्रक ओम होता है, तो 31.4 ओम इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि प्रश्न संख्या 6 है, इसको भी आपने बहुत अच्छे तरीके से समझा होगा। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 7 पढ़ें देखें क्या कह रहा है। प्रश्न कह रहा है कि सर एक श्रेणी एलसीआर परिपथ में धारा और वोल्टता के मध्य कलांतर कितना होता है। एलसीआर परिपथ है, इसकी धारा और वोल्टता के बीच में कलांतर पूछा है। फाइनली आप लोगों ने एक बहुत बड़ा डेरिवेशन पढ़ा होगा श्रेणी एलसीआर परिपथ का, और उसके अंदर आप लोगों ने ग्राफ बहुत अच्छे से बनाए होंगे कि ये आपके पास वीएल की वैल्यू है, इधर ही वीआर की वैल्यू है, इस तरफ ही करंट होगा, वीएल ऊपर की तरफ होगा और वीसी है वो नीचे की तरफ रहेगा। और इस केस में आपको मान करके चलना है क्योंकि एक आइडियल वैल्यू अपन जानते हैं कि वीएल है that is greater than VC लिखेंगे। और यदि ये बात आपको नहीं दे रखी है तो इन दोनों को अपन इसके लिए फाइनल आंसर क्या लिखेंगे बताइए। तो यहां पे sir phi is equals to tan inverse, फिर लिखेंगे कि X L minus X C, और माइनस की जगह आपको अप्रोक्सीमेट लिख देना चाहिए। इसका मतलब ये होता है कि यदि एक्स एल बड़ा हुआ तो उसमें से एक्स सी घटा देंगे, और यदि एक्स सी बड़ा हुआ तो उसमें से एक्स एल घटा देंगे। बटा में क्या रह जाएगा, आर रह जाएगा। तो सिंपल आप लोगों को डायरेक्ट यहाँ पे फॉर्मूला पूछा गया है, कुछ एक्स्ट्रा लिखने की जरूरत नहीं है। और यदि यही प्रश्न ऑब्जेक्टिव बनेगा तो ये बहुत इंटरेस्टिंग प्रश्न बन जाता है। आपको इसमें से X L minus X C कह सकता है या और कोई भी ऑप्शन बना करके दे सकता है। तो फंडामेंटल आप लोगों के हैं वो कंप्लीट होने चाहिए। देखिए बेटा, एक मैं आप लोगों से हमेशा एक प्रॉमिस करके आता हूं, मैं कहता हूं कि आपके बोर्ड पेपर में कोई भी प्रश्न आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो अपने नोट्स में या फिर अपने वीडियो से बाहर आपको मिल जाए, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और उस चीज का प्रमाण ये है कि आप जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ रहे हैं जितने भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के जो अपनी मॉर्निंग में सीरीज चलती है लाइव क्लास की, उसके अंदर भी आप क्वेश्चन पढ़ते हैं तो सभी के सभी प्रश्न हैं वो निश्चित रूप से हमने हमारे वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं। इसीलिए इस बात के ऊपर तो आप लोगों को बहुत अच्छे से विश्वास करना होगा। और मैं आपको पूरा विश्वास दिला दूं कि छप्पन नंबर का आपका जो बोर्ड का पेपर है वो पूरा का पूरा पेपर अपने नोट्स के अंदर से ही आएगा। बस आप लोगों को परीक्षा तक हमारे साथ बने रहना है। जो भी वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड किए जाते हैं बहुत मेहनत से और बहुत तैयारी के साथ तैयार किए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न संख्या है आठ। पढ़ें देखें क्या कहना चाह रहा है, बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ना है। प्रश्न कह रहा है कि एलसीआर अनुनादी परिपथ, ये बात मेरे को हिट कर रही है, अनुनादी परिपथ। जैसे ही इतनी बात, इतना सा प्रश्न मैंने समझा, मेरे दिमाग में बहुत अच्छे से क्लियर हो गया कि सर एक्स एल का मान और एक्स सी का मान इक्वल होगा, वी एल का मान और वी सी का मान इक्वल होगा। मेरे पास जो प्रतिबाधा आएगी वो जेड मिनिमम रहेगी और जेड मिनिमम की जो वैल्यू है वो आर के बराबर रहेगी। ये चीजें मुझे बहुत अच्छे से क्लियर हो जाती हैं केवल इतना सा पढ़ते ही, और ये बात भी आप लोगों ने वीडियो में अच्छे से सीखी होगी। आगे कह रहा है कि एलसीआर श्रेणी परिपथ में प्रेरकत्व तथा धारिता पर विभवांतर के मध्य कलांतर कितना होगा। प्रेरकत्व और धारिता के बीच में कलांतर जानना है, वो भी कौन सी स्थिति में, अनुनाद की स्थिति में। बहुत अच्छे से इस अनुनादी शब्द को आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट मान करके चलना है। तो अब आप जानते हैं कि सर फाई का जो वैल्यू होती है वो होती है सर अपनी tan inverse X L minus X C upon R. और अभी आपने देखा है कि अनुनाद की स्थिति का मतलब इन दोनों की वैल्यू इक्वल होगी, वैल्यू इक्वल होगी तो इन दोनों का डिफरेंस जीरो होगा। जीरो में जब आप आर से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा, और आपके पास टेन इनवर्स जीरो की जो वैल्यू है वो कितने डिग्री एंगल पे होता है, तो फाई की जो वैल्यू है वो इस प्रश्न का आंसर कितना हो जाएगा बेटा, सब लोग बताइए फटाफट सोचिए, कितने टेन थीटा का मान जीरो होता है सर, जीरो डिग्री का मान। तो इस प्रश्न का जो अपना आंसर है वो भी जीरो हो जाएगा, यानी कलांतर का मान जीरो हो जाएगा। एलसीआर परिपथ में प्रेरकत्व और धारिता दोनों 180 डिग्री पे विपरीत कला में होती हैं, और अनुनाद का मतलब है दोनों का परिमाण भी बराबर होगा, जिससे इन दोनों का प्रभाव निरस्त हो जाता है और कलांतर जीरो रहता है। आगे चलें, प्रश्न संख्या नौ में क्या कह रहा है, ध्यानपूर्वक पढ़ना है।
श्रेणी एलसीआर अनुनादी परिपथ में प्रतिबाधा का मान कितना होगा? अपन ने बहुत अच्छे से चर्चा करी है कि अनुनाद की स्थिति में XL की वैल्यू और XC की वैल्यू एक दूसरे के बराबर होगी और Z की जो वैल्यू है, प्रतिबाधा की जो वैल्यू है वो मिनिमम हो जाती है और किसके बराबर होती है? प्रतिरोध के बराबर होती है। तो ये प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझना चाहिए और मुझे पूरा विश्वास है कि यदि आपने हमारे इस चैप्टर के प्रत्येक वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से यदि समझा है तो अब आप इन हर एक प्रश्न का बहुत सही आंसर देने में समर्थ होंगे। प्रश्न संख्या 10, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रेरकत्व, धारिता और प्रतिरोध के लिए शक्ति गुणांक का मान क्या होगा? तीन क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ है, एक परिपथ में तो केवल प्रेरकत्व लगा हुआ है, फिर दूसरे परिपथ में केवल धारिता लगी हुई है और तीसरे परिपथ में प्रतिरोध लगा हुआ है। शक्ति गुणांक, हालांकि शक्ति गुणांक का जो टॉपिक है वो इस वर्ष बोर्ड परीक्षा में अपने सिलेबस में से हटा दिया गया है, लेकिन यदि आप लोगों ने हमारा इससे पहले का एमसीक्यूज का वीडियो अगर बहुत अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता चला होगा कि जो पी एवरेज का आपने डेरिवेशन पढ़ा है उसमें आपने पढ़ा है कि P average is equals to होता है सर I R M S, उसके बाद में गुणनफल में होता है वी आर एम एस और उसके साथ में यहाँ पे वैल्यू होती है कॉस फाई की। तो ये जो कॉस फाई होता है इसे ही अपन शक्ति गुणांक कहते हैं। और फाई क्या है? फाई है बेटा कलांतर की स्थिति। और तीनों ही डेरिवेशन में आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि जब अकेला प्रेरकत्व होगा तो कलांतर आपके पास 90 डिग्री होगा। ठीक है सर, यदि अकेली धारिता होगी तब भी कलांतर 90 डिग्री होगा, अकेला प्रतिरोध होगा उस स्थिति में जो कलांतर है वो आपके पास 0 डिग्री होगा। शक्ति गुणांक चाहिए, कॉस फाई की वैल्यू शक्ति गुणांक होती है। जब फाई की जगह 90 डिग्री रखेंगे तो धारिता के लिए, प्रेरकत्व के लिए और धारिता के लिए दोनों में कोस 90 का मान 0 होता है, इसलिए शक्ति गुणांक की वैल्यू 0 रह जाती है। बात करें अपन प्रतिरोध की, प्रतिरोध में कलांतर फाई का मान 0 होता है और कॉस 0 डिग्री की वैल्यू 1 होती है। क्लियर है? तो यहां पे शक्ति गुणांक की वैल्यू 1 हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि आपको प्रश्न संख्या जो 10 है वो बहुत आसान तरीके से समझ में आ गया होगा।
चलिए प्रश्न संख्या 11 की बात करते हैं। क्या कह रहा है प्रश्न संख्या 11? रूट एल सी का मात्रक क्या होगा? रूट एल सी का मात्रक, बेटा जब ये प्रश्न कंपटीशन एग्जाम में या बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है तो बच्चे इस बात को भूल जाते हैं कि रूट एल सी का जो संबंध है वो अनुनाद की स्थिति के साथ भी होता है क्या, क्योंकि उस समय आपके दिमाग में सीधा सीधा आता है कि सर एल का मतलब स्वप्रेरकत्व है, सी का मतलब धारिता है, स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी और धारिता का मात्रक फैराड होता है। दोनों की कैलकुलेशन में चले जाते हैं और प्रश्न गलत हो जाता है। आपको यह बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि रूट एल सी है वो अनुनाद की स्थिति में होता है, और इसके अंदर आपने पढ़ा है कि ओमेगा आर यानी अनुनाद की स्थिति में जो ओमेगा आर होगा वो आपके पास one upon root L C होगा। तो ओमेगा आर की वैल्यू का मतलब क्या है? ओमेगा आर को सर अपन टू पाई एफ लिखते हैं, जिसमें से टू पाई तो मात्रकहीन है, तो केवल फ्रीक्वेंसी बची, और फ्रीक्वेंसी का मात्रक क्या होता है सर? फ्रीक्वेंसी का मात्रक होता है सेकंड इनवर्स। तो ये जो सेकंड इनवर्स है ये रूट एल सी का मात्रक है या फिर one upon root L C का? बताइए सर, ये तो one upon root L C का है, तो रूट एल सी का मात्रक क्या हो जाएगा सर? रूट एल सी का मात्रक का मतलब है कि ये जो इनवर्स है वो यहां से रिमूव हो जाएगा। तो फाइनली अपने को इस प्रश्न का आंसर जो है वो पता चलता है कि रूट एल सी का जो मात्रक है वो अपना सेकंड होगा। इस बात को आपको बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। और कई बार परीक्षा में रूट एल सी का मात्रक ना पूछ करके सिर्फ एल सी का मात्रक है वो भी पूछ लिया जाता है। चलिए फटाफट बताइए, यदि रूट एल सी का मात्रक आपने सेकंड पढ़ा है तो एल सी का मात्रक क्या हो जाएगा? सर वर्ग कर देंगे, वर्ग करेंगे तो रूट हटेगा और इस तरफ आपके पास स्क्वायर लग जाएगा, तो एल सी का मात्रक जो है वो आपके पास सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको हर एक प्रश्न को उस प्रश्न से बनने वाले सभी प्रश्नों की दृष्टि से पढ़ना चाहिए। One upon root L C का मात्रक पूछ ले तो sir one upon root L C का मात्रक जब पूछेगा तो सेकंड इनवर्स हो जाएगा। ठीक है बेटा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 12 के ऊपर। ये इस चैप्टर नंबर 10 यानी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप इन्हें कह सकते हैं, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आप इन्हें कह सकते हैं। इनको आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना चाहिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि श्रेणी एलसीआर परिपथ में धारिता को 4 गुना करने पर, एलसीआर परिपथ पूरा डायग्राम दिमाग में आया, एलसीआर, एल का मतलब कुंडली है, कैपेसिटर है, रेजिस्टेंस है, इस स्थिति में प्रतिबाधा है वो कितनी होगी, सब कुछ क्लियर होना चाहिए। अब सवाल कह रहा है कि यदि इस परिपथ की जो धारिता है उसको आप कर दें 4 गुना, कितने गुना कर दें? 4 गुना, समान अनुनादी आवृत्ति के लिए, यानी अनुनाद की स्थिति पे आप पहुंच गए हैं, समान अनुनादी आवृत्ति के लिए प्रेरकत्व का मान कितना करना होगा, यानी धारिता को चार गुना किया तो प्रेरकत्व को कितना करना होगा अनुनादी आवृत्ति के लिए। याद कीजिए कि आपने ओमेगा के बराबर में लिखा one upon root L C, और सवाल कह रहा है कि अनुनादी आवृत्ति समान रहनी चाहिए, इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। तो धारिता को जब आपने चार से गुणा किया और वैल्यू बदलनी नहीं चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, अपने को इसके अंदर चार से डिवाइड भी करना पड़ेगा, तब जाकर के इसकी वैल्यू है वो पहले के बराबर रह पाएगी। तो धारिता को चार गुना करने पर जो आपके पास प्रेरकत्व है, इस प्रेरकत्व का मान है वो एल बाई फोर कर देना चाहिए, जिससे आपके पास जो अनुनादी आवृत्ति है वो पहले के समान बनी रहेगी। ठीक है, आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या तेरह पढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेरह कह रहा है वाटहीन धारा का वर्ग माध्य मूल मान कितना होगा। ये वाटहीन धारा का जो टॉपिक है वो इस वर्ष बोर्ड परीक्षा में से हटा दिया गया है, इसलिए इसका अध्ययन अपन ने नहीं किया है। ये वाटहीन धारा का टॉपिक है, ये जैसे ही बोर्ड परीक्षाएं आप लोगों की कंप्लीट होंगी उस समय इस चैप्टर की प्लेलिस्ट के साथ में आपको पढ़ा दिया जाएगा। अभी थोड़ा सा बोर्ड परीक्षा के हिसाब से अपन तैयारी कर रहे हैं तो आपके दिमाग पे एक्स्ट्रा लोड ना पड़े, इसलिए इस टॉपिक को अभी अपन ने तैयार नहीं किया। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या 14 क्या कह रहा है, पढ़ें देखें। 14 कह रहा है कि एक ट्रांसफार्मर की प्राथमिक और द्वितीयक कुंडलियों में फेरों की संख्या या घेरों की संख्या, इनका अनुपात एक अनुपात चार दे रखा है। प्राथमिक कुंडली के लिए आप एनपी लिखेंगे, द्वितीय कुंडली के लिए आप एनएस लिखेंगे। अनुपात दे रखा है एक बटे चार। यह कौन सा ट्रांसफार्मर है बताइए देखें। प्राथमिक कुंडली में यदि एक राउंड है तो दूसरी कुंडली में चार राउंड होंगे, चार गुने राउंड होंगे। तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि वोल्टेज का जो संबंध होता है वो फेरों की संख्या के समानुपाती होता है, यानी VP अपॉन वीएस होगा। और आप देख रहे हैं कि जब फेरों की संख्या ज्यादा है तो वोल्टेज भी ज्यादा हो जाएगा। तो उस ट्रांसफार्मर को किस नाम से जाना जाता है जो वोल्टेज को बढ़ाता है, उसे आप उच्चाई ट्रांसफार्मर कह दें। हिंदी में इसे उच्चाई ट्रांसफार्मर कहा जाता है और इंग्लिश में इसे स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहा जाता है। तो इंग्लिश वर्ड है वो इसका बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इजी है, तो आप लोगों को लिखना चाहिए स्टेप अप ट्रांसफार्मर। ओके, चलिए प्रश्न संख्या 15 पढ़ते हैं। आज की इस क्वेश्चन सीरीज का अंतिम प्रश्न है, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में वाटहीन धारा का मान लिखिए। तो अभी अपन ने चर्चा करी थी कि वाटहीन धारा को अपने सिलेबस में से हटा दिया गया है, तो प्रश्न संख्या तेरह और प्रश्न संख्या पंद्रह ये दोनों वाटहीन धारा के टॉपिक पढ़ने के साथ बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगे। और वाटहीन धारा का जो टॉपिक है वो अपना एक बार जब सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो उसके तुरंत बाद ये टॉपिक भी आप लोगों को अपलोड कर दिए जाएंगे, वीडियोज हैं वो उपलब्ध हो जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आप इन सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे तरीके से समझा होगा और भविष्य में आप इनका सही उत्तर बिना याद किए समझ करके लिख पाने में समर्थ होंगे। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.